खबरों में बने रहने के लिए बेल आइकन दबाएं और फर्स्ट इंडिया निउस को सब्सक्राइब कीजिए प्रदेश प्रबारी माकर ने जो संकेत दिये हैं उसके मताबिक भावी मंत्री मंडल में हर जिली का प्रतिनी धित्व नसर आना चाहिए और उसी के अनुसार ने चेहरे लिए जाएंगे और पुरानों को ड्रॉप किया जाएगा ऐसे में कैसा होगा मंत्री मंडल फिर बदल और वस्तार आज बात इसी खास मुद्देबर और जनी इस खास मुद्दे पर चर्चा के लिए महान साथ बेहत खास महमान भी जुड़ चुके उन से रूबरू करा दे आपको महान साथ बीजब विधायक और प्रदेश प्रवक्ता रमलाल शर्मा जी मंदर मंडर विसमार फिर बदल हो जाएगा सहमती क्या सबकी बन गई अब आपको लगता है कि इसी फॉर्मुले के तहती काम होगा और क्या फॉर्मुला है जिस पर मोहर लगी है जो मंत्री परिशत फेर बदल विस्तार है उस पर श्वेता मोहर लग जाएगी और जो सबसे बड़ी बात जो फॉर्मुले की बात है जो पहली बार जो विधायक बने हैं जो फस्टाइमर्ज ने कहा जाता है वो मिनिस्ट्री में नहीं आएंगे उन्हें संसधी सची बनाने क की बात चल रही है चाहिए वो इंडिपेंडेंट हो चाहिए वो कॉंग्रेस पार्टी की हो और चाहिए वो बीएसपी से आएवे इच्छे कॉंग्रेस में विधायक हो दूसरी जो दलील है कि जो अजे माकन के फॉर्मूले में है कि सभी जिलों से प्रतनिदित होगा सभी जिलों से प्रतनिद्द्द लिया जाएगा जहां पर भी कॉंग्रेस पार्टी का विधायक नहीं वो एक अलग बात है अभी भी कई ऐसे जिले हैं जिनका प्रतनिद्द्द्व मंत्री परिशद में नहीं है तो अब जो अगली का वायद होगी उसमें सभी जिलों को शामिल किया जाएगा और फॉर एक्जामपर अगर जैसे सिरोई का जिला है वहां मिनिस्ट्री कोई भी कॉंग्रेस का विधायक नहीं तो उसका विकल्प चुना जाएगा इसी तरह से दूसरे अने जिलों को तमाम जो जिलें और S.C.S.T. और O.B.C. इस पर कॉंग्रेस के आगाम और O.B.C. की जो प्रमुक जातिया है कॉंग्रेस का जो परंपरागत है जाट वोट बैंक उसको साधा जाएगा इस मंत्री परिशत अभी जो आलात है उस आलात में एक बी केबिनेट मंत्री नहीं है दलित केबिनेट मंत्री आएगा मास्टर बहुलाल मेगवाल के निधन क को लेकर बातचीत थी मुख्यमंत्री गहलोत से जिस पूरे फॉर्मिले करेकर बातचीत की उस पर सैदान्तिक सहमती हो चुकी है अब इस पूरे मामले पर आलाकामान की महुर लगना बाकी है और जो एक राइशुमारी की बात है अलग अलग विधायकों से मिलकर बात सुनन वो काम अजमागन करने 28-29 को जापूरा रहा है क्या माने कि कॉंग्रेस पे जिसका इंतजार था मंत्री बेंडल फेर बदल सरकार में हो विस्तार हो वो इंतजार अब खत्म होने जा रहा है बिना किसी शिकायट बिना किसी नराज़की के देखिये शुयता जी ये बिलकुल इंतजार की ऐसी कोई बहुत लंबी बात नहीं है कि जिस तरह के पिछले एक डेड़ साल से हालात हैं देश के अंदर तो प्राइटीज हमेशा के साथ से ही सरकारे चला करती हैं और मत्यमन का विस्तार होना बदलाव होना एक सामाने प्रिकरिया है जो वक्त रहते जब सुटेबल हो तब होती है तो कहीं न कहीं हाँ अब ऐसा लग रहा है कि वो वक्त भी आ गया है और जो संगत्हन को पार्ट प्राइटे हैं या जंता को जो उमीद हैं उन्ने हम सब मिलके पूरा करें जो उद्देशी लेके मुख्यमंतिरी जी लेजसागार का गठन किया था डेवन से वह हमारे वक्त के रहते पूरे हो तो उसी दुझे के साथ ये सारा फिर बदल होगा और मुझे उमीद है आगर क एक अच्छा फिर बदल होगा जरुत के साब से होगा। कि उन्हें पद मिलेगा, क्या मिलता है, किसे ड्रॉप किया जाता है, लेकिन उतना ही इंतजार विपक्ष को भी था, कि जल से जल ये सब कुछ हो, ताकि विकास के काम हो सके, ये जैसे कि आप लोगों को ने बार-बार कई बार चर्चा के दौरान कहा। कि इस एसा दिगा रहे हैं कि इसको मंद्रे मंदल में रहता है, और किसको मंद्रे मंदल चे बाहर करा सकता। लेकिन एक चीज़ तो हो चुक है कि ये मंद्रे मंदल का जो उनरग धन भी होगा, वो रजास्तान की जन्ता की पलाहीं करीनी होगा, वो सिरफ और सिरफ अपने लोगों को संतुच करने लिए होगा। लेकिन एक बात आप मानके चले कि राजस्तान की कोंग्रेस पाटी इस की सर्कार के इस नाव के अंदर इतने चित्र हो चुक है कि वो इन चित्रों को किसी रूप में नहीं ब्राजा सकता। अब योगे सी ठीक करें दे कि बहुत बड़ी चनोतिस बात किये कि आधिरकार संतुच्टी की साधार पे करेंगे जो सरकार के साथ करेंगे, संतुच्टी को साधार पे करेंगे, जो सरकार के अंदर बगावते रूप अत्यार करेंगे, संतुच्टी जिलों के अप्रिस दे समर्थन के साथ जो सरकार को दी है किन्य ना किसी मुद्ध क्या दारत नर्पे दिया है कि किसी शर्तों क्या दौवात मुद्या के साल मेडिया के शामें था वज़िध derechos लगता है कि जो तरी को ने तरी को ने तरी के अंदर तयार बेठे वेए हैं जो लगता है अटाइज पूर्टी से बोले तैयारी करके वैठे होंगे तो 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 गंटों में भी हो जाएगा रामला जी वसनाम यहां पर सामने आजाए और उन से किने इस्तिफा लिया जाता है नहीं किने ड्रॉप किया था इब है में लेकिन वाजीब जी जरत जो सवाल उठा है रामला जी ने उसका एक जवाब दे दीजे ठीक है निर्दले विधायक हों बस-पस से कॉंग्रेस में शामिल हुए विधायक हों सभी को उम्मीदे यहां अपर हैं लेकि कुछ पैर मीटर्व यहां पर सेट कर दिये गएए आपको लगता है कि जो फैसला लिया जाएंक किसी को भी जल्दबाजी ने करनी चाहिए और हर किसी को तो बनाया नहीं जा सकता ने शामिल नहीं किया जा सकता ये भी समझना चाहिए विधायकों को देखिए निची तोर पे जैसा रामलाल जी ने भी कहा यह मुख्य मंत्री जो का पेशेश जादिकार होता है हमारे मुख्य मंत्री बहुत अनभवी है उनको सरकार चलाने का अनभव है जनता की जो जरूत इनको समझने का अनभव है तो निची तोर पे उनसे अच्छा फैसला इस मामले में कोई ले भी नहीं सकता, तो जो भी प्रिदेश की जनता के लिए अच्छा होगा वो होगा, ये कह रहे थे कि साब ये तो संतुष करने के लिए बात ऐसी कोई बात नहीं है, कॉंग्रेस के सारे लोग इसी बाह से संतु एक्टिव मेनेजमेंट करने के लिए प्रिकरिया है, जो होगी, पर निची तोर में बुद्धा एक ही है, अभी रामलाद जी पूछ रहे थे कि हमारे भी कुछ शर्ते रही होगी, ये रहा होगा, वो रहा होगा, तो सिर्फ शर्त एक ही है कि प्रदेश की जनता को एक अच समर्पित हों क써 जनता के लिए काम करें, अब क्योंकि ये प्रिक्रिया वाली चीज़े है, नाराजि होगी, तो सरकार का फोकस भी इस पर हो जाता है, इन से हटने के लिए जरूरी है कि जल से जल विस्तार हो जाए, मंत्रिमनिल फेर बदल हो जाए, और सभी को अपनी जमे सब को खुश रखा नहीं जा सकता और जैसा कि अभी रामडाल जी कहते कि अपनों को संतुस्ष करने की कोशिश की जा रही है चली पिछले साल जो हुआ सो हुआ नाराजगी थी अलग हो गए गुट की बात करने लगे गतिरोध है यह तो परिवार में भी होता है घर में ऐसा ह होता है कई बार दो भाई आपस में ऐसे हो जाते कि बिलकुल ही अलग हो जाते और बात में साथ है आते तो भी क्या उस पुरानी बात को उस नाराजगी को जहन में ताजा रखना जरूरी है यह आपको लगता है कि अब जब इतनी बात्चीत हो चुकी है ऐसे फॉर्मुला स्टैक किया गया है रास्ते निकाले गये हैं तो अब जो भी होगा सबकी सहमती से होगा शांतिपून्ट तरीके से होगा और आप कोई विवाद नहीं है देखिए राजनीती में बहुत लंबी शत्रूता और कटूता नहीं चलती और बहुत लंबी दोस्ती भी नहीं चलती यह राजनीती का एक फलसफा है और जब दो बेमेल या कह सकते हैं कि दो अलग अलग विचार धारा के गड़बंदन भी मिलकर सरकार बना लेते हैं जैसा कांग्रेस के अंदर तो गांधी परिवार आला कमान है वो जब चाहे तब किसी भी बिच्छड़े सातियों को एक जगह पर लाकर मिला सकते हैं या नाराजगी दूर करने में उनके पास अपने फॉर्मूले होते हैं और अपना एक कहा जा सकता है एक मैनेजमेंट होता है व पर दिजिजन्स लिए गए उत्राखंड में किया गया अब जो कॉंग्रेस है वो आने वाले समय के विधान सबाद चुनाओं आने वाले समय के लोक सबाद चुनाओं के इसाब से काम कर रही है हिंदी पट्टी पर विशेश फोकस कॉंग्रेस आला कमान का है राजस्तान मे मिथक को तोड़ना कॉंग्रेस चाहती है एक बार और एक जीत को तो जब यह मिथक तभी तूटेगा जब कॉंग्रेस यूनाइटेड रहेगी और आपस की समन्वे और सहमती से आगे बढ़ेगी तो उसी कवायद में है अब जिन मंत्रियों को डॉप किया जा सकता है पूरी तरह से कहा नराजगी हो सकती है किसको कैसे संतुष्ट करना है ये पूरी कवायद भी हो चुकी है देखिये अखिल भारती कॉंग्रेस कमेटी का पूर्नर गठन भी होना है राजस्तान से भी वहाँ कुछ चाहेंगे इस वक्त हमाने साथ मुक्ष सचे तक महिश जोशी जी फॉल लाइन पर जुड़ चुके महिश जी बहुत स्वागत है सर आपका बिग फाइट लाइव में महिश जी इंतजार सभी को है आएकमान के इस प्रक्रिया से अभी फ्रक्रिया जा रही है आएकमान के दिर देश पर 389 सरय को आजय माकन ये महारी महमंत्री है वह हमारे सभी विधायकों से 283 को मिलेंगे अभी घ्यक्तिश्या मिलेंगे उनकी राइज आनेंगे और उसके बाद में जो कुछ फैस्ला होन मंत्री बेंड़ विस्तार तो और अब कहा जा रहें पाथ से दस अगस के बीच में इसको लेकर कोई तारीक है क्या भी पता नहीं किस ने का अटाइस उंसकिस का अमने तुनी का ने मुख्यमंत जी ने का ना प्रदेश कंटरिस कमेटिक एडिक जिने का ना प्रभारिमामन जी प्रदेश के जा रही है सर अब कल आजा है माका जी कहीं कि तारीक हो में किसी चीज़ को नहीं बांदा जा सकता प्रक्रिया पूरी जैसे ही हो जाएगी तो आतिश शिकर उस पर पैसला लागो होगा और उस प्रामल किया जाए महीं बिलकुल और अगर पिछले एक साल की बा करेंगे अब को विवाद या विरोध नहीं निश्य दूप से हम तो पहले सभी बात करहे हैं इस चोटी मूटी करें पार्टी में चलती रही है लेकिन कॉंखली का नेतरत में और आगे भी सुनिया जी कर अजी कर नेतरत में का मरें एक पन आएगे लिएगा पर एस लेकर ब पर दूसरे लोग बड़े सीनर लोग हैं लेकिन किसी कारण से आज विधायक नहीं है तो उन लोगों से राज शिमारी होगी और सब के राज शिमारी के बाद में ही हाई कमान पैस्टा लेगा और हमेशा है कमान में ऐसा ही किया है ठीक है ठीक है ठीक है अब इशा ऐसा ही किया है और इस बार भी ऐसा ही होगा लेकिन एक आखरी सवाल मैश ये दे कि निर्दली विधायक हों बसपासे कॉंग्रस में विधायक हों बहुत सारे लोग गुंबीद करके लेकिन जो पैरामीटर सेट किया गया कि पहली बार विधा है तो एक सो चपन की हमारी संक्या थी तब यह एक तरीके से यह फॉर्मूला था कि जो पहली बार जीत कया है उसको मंत्र नहीं बना रहे तो अपके बारे में मैं महीं कह सकता क्योंकि इस तरीके की गोश्णा मेरी जान करे में कम से कम नहीं है लेकिन जो भी पैरामीटर से सबसे बड़ा पैरामीटर तो यह है कि 15 परसेंट से ज्यादा मंत्री मंदल नहीं हो सकता तो 30 से ज्यादा का मंत्री मंदल राजस्थान में नहीं हो सकता सबसे बड़ा पैरामीटर तो यह है अगर इसमें गुंजाश और होती तो जीतिने गुंजाश होती उतने लोग और म जोशी ने भी कहा कि 15 परसन का जो परमीटर वो तो फिक्स होगे तीस जादा मंतरी शामिल नहीं होगे और बहुत कुछ है जो चर्चा राय शुमारी के बाद ही सामने आसे क्योंकि वक्त भी खत्प हो रहा है एक एक रेक्शन जरूर चाहेंगे रामलाल जी सबसे पहले आप स लेकिन कोई काम नहीं हुए लेकिन कोवीड महामारी को भी तो नहीं भूलना चाहिए ना वाजी वली जी एक रेक्शन सार कुछ काम नहीं है यह रामलाल जी कहना है लेकिन ठीक है विकास भी कराना है इसकार नहीं रहा जिसके लिए काम नहीं हुआ है इस बार का बजट ऐसा बजट आया है इतनी विपरीज परिस्टितियों के अंदर भी सरकार ने हर बरका खयाल रखा है तो इस परकार की कोई बाद नहीं है जंतर संतुष्ट है सरकार पूरा काम आज भी कर रही है ऐसा नहीं है कि अगर मंतिरी कम है तो काम नहीं हो रहे हैं हर एक विभाग के अंदर काम हो रहे हैं और सत्य को सामने लेके आए लियास करें और मोदीजी से कुछ कहें कि देश का भला करें चली ठीक है योगेशी एक एक एहम बात है कि देखे तारीखों में इससे ना बांधा जाए प्रोसेस चल रही है बाक्षी थोरी अभी मही जोशी जी ने भी कहा तीस डिपार्टमेंट ऐसे जिनका कोई भी पैरेंटल अभी तक मंत्री नहीं है एक तरह चेका जाए वो अलग-अलग विभाग जो है वो काफी हद तक कुछ मंत्रियों के पास है और या फिर सीमों के पास है तो उन सब को माटा जाएगा और जो तीस की जो लिमिटेशन है 15% की उसके अनुसार मेंजी नहीं ठीक आया है कि उसी अनुसार सब कुछ होगा सब को मिनिस्टर नहीं बनाया जा सकता और सब को नहीं साधा जा सकता लेकिन ये जरूर है कि जो कॉंग्रेस पार्टी है इस पार जो नए मंत्री परिशत फेर बदल विस्तार में वो अपना परमपरागत जो वोट बैंक है कॉंगरेस पार्टी का उसको फोकस करेगी। प्रदेश प्रभारी हैं वो विधायकों से करेगी और इसके बाद 5-10 अगस के बीच में माना जा रहा है कि मंत्री मेंडल फेर विदल विस्तार हो जाएगा और उमीद करते कि शान्ति पून तरीके से सब कुछ हो सब की सहमती हो ताकि ये काम हो सके सरकार में तो इसके बाद विकास भी विकास को लेकर भी फोकस प्रदेश सरकार कर सकेगी चलिए सब बिक फाइड लाइं में फिलाल गली इतना एक छोड़ी सब ब्रेक के लिए रुकेंग जलधा से रोटेस ब्रेक के बाद